ये महल नहीं रेल्वे स्टेशन है इस रेल्वे स्टेशन को भी गुलाबी स्टेशन कह सकते हैं ये मेरे पापा है बहुत मुश्कल से घर से बहार निकलते हैं पुरा पीछे देख रहे हैं जहां तक महल दिख रहा है पुराने जमाने में किसी राजा महराजा की महल की तरह है ये मेरे इस रेल्वे स्टेशन का नाम है चार बाद कि लख नौन सबसे ज्यादा ट्रेण यहीं से चूट थिये हैं कितना प्रजारा दोस्तों हिंदुस्तान का सबसे बड़ा और सबसे खोबसूरत railway station जी हाँ देखने में कहीं से भी नहीं लगता है कि यह railway station है इस railway station को देखकर ऐसा लगता है कि पुराने जमाने में किसी राजा महराव जाओगा यह महल रहा होगा देखिए दिखने में कितना और इतना बड़ा railway station है दोस्तों यह नवावो का शहर लखनों और यह जो आप लाल लाल गुलावी ऐसा लग रहा है जैपूर गुलावी शहर हो लेकिन यह गुलावी शहर नहीं यह लखनों का यह किसी राजा महराव जांका महल नहीं है ये लखनों का railway station है जिसे प्यार से नहीं है बड़े हग के साथ बड़े समझदारिक साथ लोग कहते हैं चार बाग railway station और ये railway station देखकर ऐसा लगता है किसी राजा महराजाओं का पुराने जमाने का हविली हो घर हो और मुझे लगता है एसिया का सबसे बड़ा railway station यही है जिस इसे लोग चार बाग कहते हैं कि इतना खुबसूरत बहुत खुबसूरत शानदार जबरतस्त कैसे यकीन ही नहीं हो था कि ये railway station है ऐसा लगता है पुराने जमने का राजा महराजा का महल है यह चार बाग railway station है लखनो नबाबो का शहर वाकई नबाबो ने जो भी बनाया कमाल का बनाया देखने लाइक बहतरी है उम्मिद करता हूँ आपको यह खुबसूरत नजारा बेहत पसंद आ रहा होगा मेरे उम्मिद करता हूँ आपको यह railway station बहुत पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो हमारे इस चैनल को रियाज इंडियन ब्लॉग को लाइक करें सब्स्राइब करें शेर करें थाइंक यू